So welcome to everyone, छोटों को प्यार, बड़ों को सम्मान और भारतीय बॉर्डर पे तैनात हमारे सभी वीर जवानों को जय हिंद। So guys, thumbnail thumbnail already आप देख चुके हैं। मैं फटाफट दिखाता हूं कि कैसे आप अगर यूट्यूबर नए नए हैं और जानना चाहते हैं कि कैसे थंबनेल बनाना है, मैं आपकी हेल्प करता हूं। राइट गाइस, अगर आपको हेल्प हुई मेरी वीडियो से तो प्लीज लाइक जरूर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा कर दीजिएगा चैनल को, और जो बेल आइकन है और ऑल नोटिफिकेशन है उस पर क्लिक कर दीजिएगा। बेल पे सिर्फ आपने इस तरीके से ये जो बेल दिख रही है, ये ये अरे ये रही, सो यहाँ पर ये अरे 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 कहाँ गई ये ये ये, हाँ, इसको बस आपने बजा देना है एक बार गाइस। और अगर अच्छा नहीं लग रहा है तो डिसलाइक भी बनता है गाइस। एंड मैं आपको फटाफट बताता हूं कि कैसे आप, अरे अरे ससुरा लगता तेल लग गया, हाँ आप ठीक है। सो गाइस, कैसे आप चुटकियों में थंबनेल को बनाएंगे फटाफट समझाता हूं। और बढ़ते हैं बढ़ते हैं अपने हे हे क्या हो गया, हे
क्या हो गया पापा? रात को क्या शाहरुख खान खा लिया था?
यार शाहरुख खान तो नहीं यार, रात को डिनर में मैंने बकरी <clears throat> मेरा मतलब यार मटन खाया। खैर एनीवेज, सो गाइस बढ़ते हैं वीडियो की ओर। और ये मेरा जोक था गाइस, इसको दिल पे मत लीजिएगा, जोक्स अपार्ट, थोड़ा सा एंटरटेनमेंट करने की मेरी कोशिश रहती है मेरे व्यूवर्स को, प्यारे प्यारी यूट्यूब फैमिली को। शाहरुख खान जी दिल पे मत लीजिएगा, दिल पे पत्थर रख के मैंने मेकअप कर लिया। सो गाइस दिल पे मत लीजिएगा, खासकर शाहरुख खान जी के फैन। और बढ़ते हैं, शाहरुख खान सभी के प्रिय हैं और ये अप्रिय घटना मत दिल पे लगाइएगा, सिर्फ इसको जोक की तरह लीजिएगा। जोक, सिर्फ जोक कपिल के शर्मा में नहीं होता है, यहाँ पर भी होता है कभी कभार, राइट। बढ़ते हैं, फटाफट मैं समझाता हूँ और वो बजा दीजिएगा। चलिए, so welcome back guys again. ये रहा वो ऐप जिसका नाम है PxcilLab. जी गाइस, यही वो ऐप है जिसका हम मोस्टली यूट्यूबर्स यूज़ करते हैं अट्रैक्टिव थंबनेल बनाने के लिए। सो गाइस, गाड़ी बढ़ाते हैं आगे, पर उससे पहले एक छोटा सा ब्रेक। ब्रेक ये है कि गाइस अगर आप थंबनेल बनाने के लिए इस ऐप को यूज़ करेंगे, जैसे कि अभी मैं आपको बताऊंगा कि कैसे बनाएंगे, बट गाइस ये ऐप आपको फीचर्स देती है अट्रैक्टिव थंबनेल बनाने के लिए, बट डिपेंड करता है आपकी खुद की क्रिएटिविटी पर कि आप इसमें दिए गए फीचर्स का कैसे यूज़ करते हैं। एंड गाइस मैं अभी इनिशियली आपको बताऊंगा, इसमें कंप्लीट मैं आपको फीचर नहीं बताऊंगा कि कैसे इसका यूज़ करना है, कैसे कैसे सारे फीचर काम करते हैं। इनिशियली मैं आपको जो मैंने एक वॉलपेपर अपना लगाया, थंबनेल लगाया इस वीडियो में, उसी को मैं एज एग्जांपल लेके समझाऊंगा।
बाकी आप इसको एक्सप्लोर कीजिए अपने एंड पे, इसके फीचर को यूज़ कीजिए। कुछ गलती करते हैं तो कोई पैसा नहीं, कोई रोकड़ा नहीं लगने वाला है, कोई मांगने नहीं वाला है आपसे गाइस। एंड गाइस ये सिर्फ और सिर्फ एंड्रॉयड प्लेटफॉर्म पे मिलेगी आपको, एप्पल पे नहीं मिलेगी। चलिए फटाफट स्टार्ट कर लेते हैं ताकि वीडियो ये भी बहुत ज़्यादा लंबा ना हो जाए। और गाइस सबसे पहले नीचे जो देखते हैं इसकी तरफ, नीचे की तरफ, तो इसमें कुछ टैब दिए हैं। थोड़ा सा इसके अंदर जो इनिशियली स्टार्टिंग के लिए जो ज़रूरत की चीज़ें मैं आपको समझाता हूँ। ऊपर यहाँ वॉलपेपर दिए गए हैं। सो आप इन वॉलपेपर को सिलेक्ट करके भी जो आप चाहते हैं थंबनेल को मॉडिफाई करना, ऐड करना कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आपने इसको लिया, आप इसी को एडिट कर सकते हैं गाइस। एंड ऊपर की तरफ चलते हैं गाइस, यहाँ पर आपको टेक्स्ट पिक करने का ऑप्शन, फ़ॉन्ट का साइज़ बड़ा ज़्यादा करने का ऑप्शन, कम ज़्यादा करने का ऑप्शन, पोजीशन चेंज करने का एंड कलर चेंज करने का ऑप्शन। एंड गाइस डिलीट करने के लिए, जैसे कि मैंने कहा इसको मुझे डिलीट करना है तो सिंपली डिलीट करने का ऑप्शन। प्रोजेक्ट को आपको सेव रखना है, जिस भी नाम से आप सेव रख सकते हैं। एंड इमेज को जब आप बना लेते हैं तो इमेज को सेव कर सकते हैं। प्रोजेक्ट को बाद में आप रीयूज़ कर सकते हैं गाइस। एंड यहाँ पर प्लस पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर भी टेक्स्ट का ऑप्शन, स्टिकर का option and image from gallery. एक चीज़ मैं गाइस क्लियर कर दूं कि ये जो वॉलपेपर मैंने पिक किया है इसको आप यहाँ से भी ले सकते हैं, यूज़ इमेज फ्रॉम गैलरी, अपनी पसंद का जो भी आप वॉलपेपर चाहते हैं इनके अलावा। एंड गाइस जब आप ये वॉलपेपर पिक कर लेते हैं सो ये वाला ऑप्शन जो दिया है फ्रॉम गैलरी, ये दिया है आपको वॉलपेपर के ऊपर जो भी आप इमेज लाना चाहते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा मैंने कटआउट लगाया है एक अपना, अपनी इमेज का, तो वो यहाँ से पिक होता है। जो बैकग्राउंड वॉलपेपर होता है वो यहाँ से पिक होता है गाइस, राइट गाइस। एक इंपॉर्टेंट और चीज़ कि जब आप इसको बनाने जा रहे हैं, इस थ्री डॉट में आप सबसे पहले अपने साइज़ को सिलेक्ट कर लें कि क्या बनाने जा रहे हैं। इमेज साइज़ पे आएंगे आप, इसके अंदर आपको कस्टम साइज़ रखना है, कस्टम रखिए, ज़रूरी नहीं सिर्फ थंबनेल बनाना है, आप और भी चीज़ें इसमें क्रिएट कर सकते हैं अपने साइज़ की। अगर आप देखते हैं इसमें ऑप्शन भी मिलते हैं आपको कि अगर आपको बैनर बनाना है, कवर आर्ट बनाना है फेसबुक का, लेकिन हमको बनाना है थंबनेल, तो हम लेते हैं थंबनेल। इसने साइज़ को किया चेंज थंबनेल के अकॉर्डिंग। तो आप देखते हैं बैकग्राउंड में जो आपने डिफ़ॉल्ट वॉलपेपर को पिक किया और उसमें आपने चेंजेस कर लिया अपने अकॉर्डिंगली, मेहनत कर ली, बट आपने साइज़ किया बाद में चेंज, तो आपको दिक्कत आएगी। सो बेटर कि पहले आप साइज़ सेलेक्ट कर लें कि आप क्या बना रहे हैं। एंड गाइस इसको करते हैं डिलीट ताकि आपको ईजिली मैं और समझा पाऊँ कि टेक्स्ट लेते कैसे हैं। ऊपर गाइस शेयर कर सकते हैं आप अपना सोशल मीडिया पे जो आपने बनाया है अपना कोई भी और wallpaper, thumbnail. And guys undo करने का ऑप्शन ये मिलता है आपको यहाँ पर। सो गाइस सबसे पहले हमने जो काम करना है वो ये कि मेरे को ये कलर चेंज करना है। मैंने जो कलर लिया था आपने देखा होगा इस वीडियो के थंबनेल में मैंने दूसरा येलो टाइप कलर लिया है। सो उसके लिए मैंने सिंपली यहाँ क्लिक किया, नीचे की तरफ टैब पे इस कलर ऑप्शन पे आया। यहाँ पर आपको प्लेन कलर मिलते हैं चेंज करने के लिए, बट मैंने जो गाइस कलर लिया वो ग्रेडियंट लिया। इस तरफ आगे को स्क्रॉल किया और ये कलर मैंने पिक किया, अगर आपने देखा होगा गाइस। यहाँ से करेंगे हम राइट एंड then guys मुझे इस पर कुछ टेक्स्ट लेना है तो मैं टेक्स्ट यहाँ से ले सकता हूँ, या फिर आप नीचे ए टैब पे क्लिक करके यहाँ से भी टेक्स्ट ले सकते हैं। ये आ गया टेक्स्ट, यहाँ से आप स्क्रॉल कर सकते हैं। इसमें भी ऑप्शन दिया आगे पीछे करने का, तो करते हैं डबल क्लिक और टेक्स्ट को करते हैं टाइप फटाफट। मैंने लिखा था how to create thumbnail, spelling थोड़ा सा इग्नोर कीजिएगा गाइस। सो मैंने सबसे पहले लिया था टेक्स्ट अपना, देन ए टैब पे ही आगे की तरफ स्क्रॉल करते हैं, पोजीशन चेंज कर सकते हैं गाइस। यहाँ पर आपको साइज चेंज करने का ऑप्शन, कलर चेंज करने का, मैंने यहाँ से रेड कलर किया था। देन आपको ऑप्शन मिलता है फॉन्ट चेंज करने का, फॉन्ट यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। जिस भी फॉन्ट को सिलेक्ट कर रहे हैं ऊपर वो दिखने में कैसा है आपको साथ के साथ बताता रहेगा। इस फॉन्ट को मैंने ओके किया एंड then guys मैंने कर्व ऑप्शन को पिक किया, कर्व ऑप्शन को मैंने पिक किया, देन इसकी कर्विंग को मैंने नीचे की तरफ बैंड किया, आप चाहें तो ऊपर की तरफ बैंड कर सकते हैं। मैंने इसको 50 पे फिक्स किया और किया राइट। ओके गाइस, इसके बाद जो मेरा दूसरा काम था वो था स्ट्रोक यूज़ करना। इसके अंदर एक स्ट्रोक ऑप्शन होता है, अलग अलग स्ट्रोक स्ट्रोक के अलग अलग ऑप्शन है गाइस, आप अपने अकॉर्डिंगली पिक कर सकते हैं। मैंने इसको पिक किया, इनेबल किया एंड नीचे की तरफ वाइट ऑप्शन मुझे था जो लगा कि ठीक लगेगा, मैंने इसको पिक किया। देखेंगे आप बैकग्राउंड चेंज हो गया मेरे फॉन्ट का, और इसकी स्ट्रोक की विड्थ को आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने इतना रखा और इसको राइट कर लिया। राइट गाइस, इसके बाद जो मेरा दूसरा काम था, मैंने दूसरा टेक्स्ट लिया और टेक्स्ट को स्क्रॉल करके मैं इधर ला रहा हूँ, उसका नाम चेंज नहीं कर रहा हूँ गाइस, आप देख सकते हैं क्या रखा है मैंने ऑलरेडी। और इसके बाद मैंने इसके बैकग्राउंड को चेंज कर दिया टेक्स्ट के। ए ए टैब में ही मुझे मिलता है ऑप्शन बैकग्राउंड, आप अनेबल करते हैं तो देखेंगे जो टेक्स्ट का बैकग्राउंड है वो चेंज हो गया, उसका कलर चेंज कर सकते हैं गाइस। मैंने इसका जो कलर रखा वो येलो ही रखा, मिलता हुआ पर्टिकुलर वॉलपेपर से। ये मैंने कलर लिया येलो। फॉन्ट चेंज कर सकते हैं, मैंने रेड रखा था फॉन्ट गाइस। और इसके बाद जो लेफ्ट की तरफ इसको मैंने स्ट्रेच कर दिया एंड राइट की तरफ मैंने इसको स्ट्रेच कर दिया और नीचे की तरफ मैंने इसको पैडिंग को स्ट्रेच कर दिया। राइट गाइस, इसके बाद मैंने किया राइट क्लिक। इसके बाद मैंने अपना कटआउट पिक किया। कटआउट पिक करने के लिए क्योंकि मुझे इसके ऊपर लाना है तो मैंने यहाँ से लेना है कटआउट अपना, ये रहा वो कटआउट, राइट क्लिक किया। सो गाइस ये कटआउट मैंने ऑलरेडी बना के रखा है। ये पीएनजी स्टिकर कटआउट कैसे बनता है मैं आपको इसके लिए एक दूसरा वीडियो शेयर करूंगा जल्द ही, आप देख लेंगे उसमें कैसे बनता है। और इसके बाद इसको मैंने इस ऑप्शन में क्लिक करके इसकी जो आउटलाइनिंग है गाइस उसको मैंने यानी स्ट्रोक के थ्रू स्ट्रोक ऑप्शन का यूज़ किया और जो इसकी आउटलाइनिंग है उसको किया वाइट गाइस। देखते हैं, तो मैंने वाइट क्लिक करके इसकी जो विड्थ है उसको इंक्रीज कर दिया। आप देख सकते हैं एक आउटलाइनिंग क्रिएट होगी गाइस इसकी, राइट गाइस। इसको करते हैं राइट। जो इसके बाद मैंने नेक्स्ट स्टेप उठाया, इसके लिए मैंने यहाँ आखिरी टैब है इसको क्लिक किया। इसके अंदर जो सेकंड ऑप्शन मिलता है विंटेज का, मैंने इसको क्लिक किया, अनेबल किया। इसका फिलहाल जो विंटेज एरिया कवर हो रहा है वो ब्लैक हो रहा है, मैंने इसको चेंज किया येलो में ताकि मेरे वॉलपेपर से मैच करे। आगे की तरफ स्क्रॉल करके मैंने येलो कलर पिक किया। सो इसकी भी डेंसिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। सो कंप्लीट गाइज मैं एज इट इज़ तो नहीं समझा पाऊंगा क्योंकि वीडियो हो जाएगा बहुत लंबा। सो ये एक तरीका था जिसको मैंने यूज़ करके अपने इस थंबनेल को क्रिएट किया। आप भी इसी तरीके से अट्रैक्टिव थंबनेल क्रिएट कर सकते हैं गाइस। राइट गाइस, फटाफट मैं आपको बताता हूँ इसको सेव कैसे करेंगे। सेव करने के लिए सिंपली आपको करना है ऊपर इस आइकन पे क्लिक। यहाँ पर ऑप्शन मिलता है आपको सेव ए प्रोजेक्ट, मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, आप सेव कर सकते हैं किसी भी नाम से। सेव एज इमेज पे क्लिक करेंगे। सेव एज इमेज पे क्लिक करते ही गाइस ऑप्शन है, अगर आप यहाँ से भी इसकी विड्थ वगैरह चेंज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। अगर आपको इसकी क्वालिटी चेंज करनी है तो क्वालिटी चेंज कर सकते हैं। पीएनजी में आपको इसको बनाना है तो आप पीएनजी यहीं से क्रिएट कर सकते हैं गाइस। क्वालिटी की मैं बात कर रहा था तो क्वालिटी टैब पे क्लिक करेंगे तो आपको ऑप्शन मिल जाते हैं डिफरेंट टाइप ऑफ क्वालिटी के लिए। सो अगर इसको हाई रखना तो हाई, वेरी हाई या अल्ट्रा, तो आप पे डिपेंड है जो भी क्वालिटी में आप चाहते हैं अपना थंबनेल बनाना, सेव रखना कर सकते हैं, save to gallery. So guys मैं करता हूं यहीं पे साइन आउट। आई होप कि मेरे इस वीडियो ने आपको किया होगा हेल्प। अगर हाँ तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में। मैंने बताया मेरी कोशिश रहेगी कि मैं आने वाले कुछ वीडियो में जल्दी ही आपको इस कटआउट की वीडियो भी शेयर कर दूं कैसे बनाना है। और सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा, ध्यान रखिए अपना। Have a nice day, take care, bye bye.